नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं मकर राशि वालों के जनवरी माह के राशिफल के बारे में कि कैसा रहने वाला है उनका जनवरी का महीना और क्या अच्छा और क्या बुरा होने वाला है जनवरी 2024 में उनके साथ। तो इसी के बारे में हम विस्तृत चर्चा करेंगे इस वीडियो में और जानेंगे कि जनवरी 2024 में कैसा रहने वाला है मकर राशि वालों का स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रेम प्यार, वैवाहिक जीवन, भाग्य अथवा करियर। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिसे करके आप अपने जीवन को और भी अच्छा कर सकते हैं और जनवरी का महीना अपने लिए और भी अच्छा बना सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ बात करते हैं मकर राशि वालों के स्वास्थ्य के बारे में कि जनवरी में कैसा रहने वाला आपका स्वास्थ्य। तो इस महीने आपको अपने खाने पीने पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा क्योंकि आपको पेट संबंधी समस्या हो सकती है या फिर यहाँ पे स्किन इश्यूज़ भी आपको आ, हो सकते हैं। तो आपको थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान देना होगा। ये समस्याएं भी आपकी दूर हो सकती है अगर आप अपने खाने पीने पर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो। अगर अब बात करें आपकी शिक्षा की, तो इस महीने 18 जनवरी तक आपका पढ़ाई में समय बहुत अच्छा है। आपको अगर कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हैं इस 18 जनवरी से पहले तो आपको उसमें सफलता मिलने के पूरे योग है। आप किसी इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए प्रयास कीजिए, आपका ये समय बहुत अच्छा है और उसमें आपको सफलता मिलेगी। आपका फोकस काफ़ी अच्छा रहने वाला है शिक्षा को लेकर और इस महीने 18 तारीख से पहले तो आपका काफ़ी अच्छा समय रहेगा शिक्षा में। उसके बाद थोड़ा सा ध्यान आपका भटकता हुआ दिख रहा है। आप ऑनलाइन गेमिंग या सोशल मीडिया की तरफ आप ज़्यादा अपना समय व्यतीत करते देखे जाएंगे और आपका मन जो है ऑनलाइन गेमिंग की तरफ ज़्यादा जाएगा। तो थोड़ा सा 18 तारीख के बाद आपको ध्यान देने की ज़रूरत होगी। उससे पहले का समय आपका शिक्षा के लिए काफ़ी अच्छा है। बाकी बात करें अगर आपके प्रेम प्यार की, तो जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं उनका उनके पार्टनर के साथ बहुत ही अच्छा तालमेल रहने वाला है। 18 जनवरी के बाद थोड़ा सा वाद विवाद हो सकता है आपका आपके पार्टनर के साथ, परंतु वह जल्दी ही दूर हो जाएगा। साथ ही साथ 18 जनवरी के बाद आपके पार्टनर को थोड़ा सा मूड स्विंग की समस्या हो सकती है, जिसकी वजह से ही आपका वाद विवाद जो है अपने पार्टनर से होगा। पर इस पूरे महीने आपका प्रेम प्यार काफ़ी अच्छा रहने वाला है। बस थोड़ा सा आपको अपने गुस्से के ऊपर कंट्रोल रख के चलना होगा ताकि स्थिति किसी भी तरह से बिगड़े ना, क्योंकि यहाँ पे जैसा मैंने बताया कि आपके पार्टनर को मूड स्विंग की समस्या होगी तो आपको थोड़ा सा उन्हें बर्दाश्त करना होगा ताकि आप दोनों के बीच में कोई भी झगड़ा ना हो। बात करें अगर आपके वैवाहिक जीवन की, तो इस महीने आपके पार्टनर आपको थोड़ा डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे और अपने डिसीज़न को वो आपके ऊपर थोपने की कोशिश करेंगे। तो आपको बहुत ही सावधानी से उनके साथ डील करना होगा इस महीने में, क्योंकि इस महीने आपके पार्टनर को जैसा मैंने बताया कि मूड स्विंग की समस्या काफ़ी रह सकती है और जिसकी वजह से ही वो जो है आपके ऊपर अपने डिसीज़न को थोपने की कोशिश करेंगे। थोड़े बहुत उनको हेल्थ के इश्यूज़ भी रहेंगे, जिसकी वजह से भी उनका स्वभाव थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो जाएगा।
तो यहाँ पे जैसा मैंने बताया कि इस महीने आपको पूरा अपने क्रोध के ऊपर नियंत्रण रख के चलना है, क्योंकि आपके पार्टनर को मूड स्विंग की समस्या तो रहेगी ही, जिसकी वजह से अगर आप भी क्रोधित होंगे तो आप दोनों के बीच वाद विवाद हो सकता है, जो कि आगे चल के झगड़े का रूप ले सकता है। तो इस महीने आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी इस चीज़ में। अब अगर बात करें मकर राशि वालों के भाग्य के बारे में, तो जनवरी के महीने में 8 जनवरी से पहले आपका भाग्य काफ़ी अच्छा है और भाग्य से रिलेटेड जो भी आप काम करना चाहते हैं वह आप इस अवधि में कर सकते हैं। तो जनवरी के महीने में आपका 8 जनवरी से पहले आप कोई भी काम कर सकते हैं, उसमें आपका भाग्य आपका साथ देगा। 8 जनवरी के बाद आपका भाग्य बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो आप जो भी डिसीज़न लेने वाले हैं उसे बहुत सोच समझ कर लें। और अगर आप किसी को कोई पैसा वगैरह उधार देने वाले हैं तो कोशिश कीजिएगा कि आप जो है लिखा पढ़ी के साथ ही वो पैसा दें, क्योंकि यहाँ पे आपका पैसा डूब सकता है। तो बहुत सोच समझ के डिसीज़न लीजिएगा जनवरी के महीने में पैसे को लेकर और भाग्य रिलेटेड जो भी आपके काम है उनके लिए। बात करें अगर आपके करियर की, तो इस महीने आपका करियर आपको अच्छा लाभ देने वाला है और करियर में आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता दिख रहा है। आपका फोकस आपके काम पर बहुत अच्छा रहेगा। काम की वजह से ही आपको करियर में सफलता मिलती दिख रही है, जिसकी वजह से आपके बॉस जो है आपकी तारीफ़ भी करेंगे। इस महीने आप दिमाग से ज़्यादा सोचेंगे और बहुत ज़्यादा स्मार्ट वर्क करेंगे। हार्ड वर्क में इस महीने आप बिलीव नहीं करने वाले हैं, जिसकी वजह से आपको जो है आपके बॉस आपकी तारीफ़ करेंगे और आपसे खुश भी रहेंगे। तो करियर में सफलता अच्छी दिख रही है इस महीने में और आपका कम्युनिकेशन भी इस अवधि में काफ़ी अच्छा रहने वाला है पूरे जनवरी के महीने में। बस 18 जनवरी के बाद आपको किसी भी तरह के वाद विवाद से बचना है और आर्ग्यूमेंट से दूर ही रहना है। ख़ासतौर पर अगर ये आर्ग्यूमेंट आपके सीनियर्स या बॉस के साथ है तो कोशिश कीजिएगा इसे टालने की और किसी भी तरह से अपने बॉस या अपने सीनियर्स से किसी भी बात पर बहस मत कीजिएगा, क्योंकि इसकी वजह से आपको अपने करियर में नुकसान उठाना पड़ सकता है। बाकी समय काफ़ी अच्छा है करियर के लिहाज से, तो करियर में आपको हो सकता है कि आपकी परफॉर्मेंस के बेस पर आपको इंसेंटिव या कुछ छोटा मोटा धन लाभ भी यहाँ पे हो सकता है या कोई आपको अवार्ड वगैरह मिल सकता है। अगर बात करें आपके व्यापार भाव की, तो इस महीने व्यापार आपका काफ़ी अच्छा रहने वाला है और व्यापार में अच्छी वृद्धि भी इस महीने देखी जा सकती है। इस महीने आपको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी अपने व्यापार में वृद्धि के लिए, परंतु जो मेहनत आप करेंगे वो आपकी एंड में सफल होगी, आपको उसमें सक्सेस मिलेगी और आपकी डेली इनकम में काफ़ी अच्छी वृद्धि देखी जाएगी इस महीने में। तो जनवरी का महीना व्यापार के लिहाज से मिला जुला रहेगा, आपको बस थोड़े से एफर्ट ज़्यादा डालने हैं, लेकिन आपका समय काफ़ी अच्छा रहेगा व्यापार को लेके।
अब जैसे मैंने बताया था कि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिसे करके आप इस महीने को अपने लिए अच्छा बना सकते हैं। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको रोज़ाना गुरु और शनिदेव का बीज मंत्र जो है 108 बार जाप करना है और शनि चालीसा का पाठ हर शनिवार को आपको करना है और शनिदेव के मंदिर में हर शनिवार को आपको सरसों के तेल का एक दीपक ज़रूर जलाना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका ये महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। साथ ही साथ ये इन उपायों को करने से आपका पूरा साल 2024 काफ़ी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि साल 2024 शनिदेव का साल है। अगर आप 2024 का टोटल करेंगे तो 2, 2 और 4 टोटल आता है 8 अंक, जो कि शनिदेव का है। तो पूरा साल जो है वो शनिदेव का है। अगर आप शनिदेव से रिलेटेड उपाय करेंगे तो आपका पूरा साल काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।